हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका StudyIQ IAS Hindi पे। मैं ललिता दहिया। दोस्तों 2025 में अगर IAS बनना है तो किन किन बातों को ध्यान रखना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। आज की परिचर्चा इसी मुद्दे पे होने वाली है। आप में से काफी सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिन्होंने तय कर लिया होगा कि हमें 2025 में IAS का अटेम्प्ट देना है, यानी प्रीलिम्स में बैठना है। और साथ ही कुछ ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो ये सोच रहे होंगे कि हमें 2026-27 में भी में बेसिकली एग्जाम देना है, यानी उनका टारगेट 2026 या किसी का 2027 हो सकता है। अब यहाँ पे मैं एक स्ट्रेटेजी की बात करूंगी या कुछ ऐसे महत्वपूर्ण मुद्दों की बात करूंगी जो आपको करने ही होंगे। तो दोस्तों सबसे पहले यदि आपने IAS बनने का मन बना लिया है, आपको सबसे पहला काम करना है के पूरे के पूरे सिलेबस को ध्यान रखिएगा, पूरा का पूरा सिलेबस आपको याद होना चाहिए, मतलब एकदम टिप्स पे होना चाहिए। आपसे जीएस का पूरा का पूरा सिलेबस जिसमें पेपर 1, 2, 3, 4, साथ ही आपका जो वैकल्पिक विषय है उसका पूरा सिलेबस, आपका हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, सोसाइटी है, ये सोशियोलॉजी है, वो डिपेंड करता है कोई भी आपका वैकल्पिक विषय हो उसका सिलेबस आपको सबसे पहले पता होना चाहिए। अक्सर हम UPSC की प्रिपरेशन करना शुरू कर देते हैं और हमें सिलेबस तक का ज्ञान नहीं होता है। ये बहुत बहुत ही बड़ा ब्लंडर होता है जो स्टूडेंट करते हैं। ध्यान रखिएगा, यदि किसी रास्ते मंजिल पे पहुंचना है तो हमें उसका रास्ता पता होना चाहिए। जब आप सिलेबस को बहुत अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आपको ये पता लग जाता है कि क्या महत्वपूर्ण बातें हैं, क्या नहीं है, हमें क्या पढ़ना है, क्या छोड़ना है। तो सबसे पहला काम करना है आपको सिलेबस को बहुत ही अच्छे से समझना भी है, इसको याद भी करना। अगर आपको ये काम हो गया तो बहुत बड़ा काम आप कर लोगे। अब कई बच्चों के दिमाग में क्वेश्चन आएगा, मैम सिलेबस डिटेल में कहाँ से पढ़ें, तो StudyIQ IAS Hindi channel पे ही मैंने डिटेल में चारों पेपर को, पेपर 1, 2, 3, 4 सिलेबस बहुत अच्छे से एनालाइज कर रखा है, आप वहां से देख सकते हो, समझ सकते हो। दीवार पे चिपका लो, सुबह शाम एकदम देखा करो क्या क्या है हमारे सिलेबस में। दूसरा बच्चों आपको काम क्या करना है, बेसिक पे अपनी पकड़ बनानी है। हम अक्सर ये भूल कर देते हैं, हम ना एडवांस लेवल की क्या भूल कर देते हैं, हम डायरेक्ट एडवांस लेवल की किताबें उठाते हैं, है ना। हमें लगता है अरे IAS है, बेसिक थोड़ी ना पूछेगा, हमें तो एडवांस लेवल पढ़ना है, बड़ी बड़ी किताबें हम सीधा पॉलिटी में डीडी बसु से शुरू करेंगे, है ना, हम जो है हिस्ट्री में किसी बड़े राइटर से शुरू करेंगे, तो ऐसा नहीं होता है, है ना। आपको सबसे पहले अपने बेसिक पे कमांड करनी है और बेसिक का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है एनसीईआरटी। ध्यान रखिएगा, बच्चे इसे इग्नोर करके चलते हैं, लेकिन मैं ये कहती हूं अगर आपने एनसीईआरटी इस पे 5-6 महीने बेहतर तरीके से दे दिए तो आपको जो बेस है वो नींव जो है आपकी वो काफी ज्यादा मजबूत हो।
एडवांस लेवल की तो बातें बाद में समझ आ ही जाएंगी, अगर बेस अच्छा नहीं हुआ तो। भाई महल बनाना है तो सीधा गुंबद से शुरू थोड़े ना कर दोगे, आपको पहले नींव बनानी पड़ेगी। तो ये बेस आपका नींव है। तो एनसीईआरटीज आप फिलहाल पॉलिटी, ज्योग्राफी बहुत ज़रूरी है, हिस्ट्री, एनवायरनमेंट, साइंस, ये एनसीईआरटीज आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आनी चाहिए। और एनसीईआरटी पढ़ने का मतलब ये नहीं होता है कि हमें केवल एक काम पूरा करना है कि हाँ ठीक है भाई हो गई मेरी एनसीईआरटी, ऐसे नहीं पढ़ना है, बल्कि उसको समझना है, आ, उसके कुछ नोट्स बना सकते हो, उसके कंसेप्ट्स को समझना है, अच्छे से समझते हुए आपको एनसीईआरटीज पढ़नी है। दो काम यानी सिलेबस आपका बेसिक। तीसरा काम क्या है, आपको न्यूज़पेपर, न्यूज़पेपर पढ़ने की हैबिट डालनी है। अगर आपका बेसिक कवर है और अगर आपको सिलेबस पता है तो न्यूज़पेपर पढ़ना आप लोगों के लिए टफ नहीं होगा, क्योंकि आपको पता होगा कि इस न्यूज़पेपर में कौन सी न्यूज़ मेरे पॉइंट, मेरे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है। न्यूज़पेपर पढ़ने की हैबिट आपकी होनी ही होनी चाहिए। कम से कम एक घंटे के आसपास आपको न्यूज़पेपर में देना है। भले ही आप खुद से पढ़ के दो, लेकिन खुद से एक बार हेडलाइंस वगैरह तो ज़रूर देख लेनी चाहिए, या फिर आप किसी यूट्यूब पे किसी भी एडुकेटर को फॉलो कर सकते हो, जैसे StudyIQ IAS Hindi पे अतुल सर द हिंदू कवर कराते हैं, Manish sir Indian Express cover कराते हैं, वो आप वो क्लासेस देख सकते हो, आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल रहेंगे। लेकिन हेडलाइंस कम से कम देखने की आदत और कुछ खबरों के तह में जाने की आदत आपको अपनी हैबिट में शुमार करनी पड़ेगी, ऐसे नहीं होगा। तीसरा मुद्दा मैं आप लोगों को बताऊंगी कि टॉपिक जब आप पढ़ते हो, फॉर एग्जाम्पल आपने कोई भी टॉपिक कवर किया, जैसे मैं बात करूं आपने राष्ट्रपति टॉपिक कवर किया, तो राष्ट्रपति का टॉपिक कवर करने के बाद आपको एक तो प्रैक्टिस यानी जो एमसीक्यूज है या पीवाईक्यूज है पिछले सालों के क्वेश्चन, इसको टॉपिक के साथ ही लगाते जाइए। अक्सर बच्चे क्या गलती कर देते हैं, उन्होंने टॉपिक पढ़ दिया, अगला टॉपिक शुरू, फिर टॉपिक पढ़ दिया, अगला टॉपिक शुरू। आपने ये सोचा ही नहीं कि मैंने जो पढ़ा है मैं उसका टेस्ट तो ले लूं, मैंने सही पढ़ा है कि नहीं, सही समझा है कि नहीं, मेरे कंसेप्ट्स क्लियर हुए हैं कि नहीं। इस तरीके से पढ़ने से क्या मैं पिछले सालों के क्वेश्चन जो इस टॉपिक से आए हैं उनको बना पा रहा हूं कि नहीं। ये सारे मुद्दे आपके क्लियर होने चाहिए और वो कब होएंगे, जब आप टॉपिक वाइज पीवाईक्यू एमसीक्यूज लगाते हुए चलेंगे। उससे आपका टॉपिक, आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। उससे जब आप, आपने कोई टॉपिक पढ़ा और उससे रिलेटेड आपने क्वेश्चंस लगा लिए और आपके लग रहे हैं तो आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। और अगर आपके नहीं लग रहे हैं तो भी आपको इस बात की समझ होगी कि मुझे टॉपिक किस तरीके से कवर करना चाहिए। अक्सर बच्चे ये करते नहीं हैं। बच्चों को क्या है ना, हम तो पढ़ रहे हैं भाई, पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, कोई प्रैक्टिस से उनको लेना देना नहीं होता है।
अगला मुद्दा, मैं आप लोगों को जो 2025 के बच्चे हैं, जो जो 2025 में अटेम्प्ट देंगे, आपको अपने जीएस के जो चारों पेपर हैं इनकी पूरी की पूरी तैयारी, संपूर्ण समग्र तैयारी करने की जरूरत है। समग्र तैयारी। कई बच्चे ऐसे आते हैं कि मैम हमें अटेम्प्ट देना है लेकिन हमारे जीएस के दो पेपर कंप्लीट नहीं है, दो पेपर ठीक है कंप्लीट है, ऐसे कंप्लीट नहीं है, ऑप्शनल का एक पेपर कंप्लीट नहीं, या अलग अलग किसी की समस्याएं हो सकती हैं, किसी का एक पेपर कंप्लीट नहीं है, किसी के तीन पेपर नहीं है, है ना। तो ऐसे में आप इस बात को समझिए कि पीटी और मेंस के बीच में मात्र दो से ढाई महीने का अंतराल होता है। ये दो से ढाई महीने बस आप रिवीजन कर पाओगे, आंसर राइटिंग कर पाओगे, टेस्ट सीरीज लिख पाओगे, दैट्स इट। अगर आप ये सोच रहे हो कि आप पीटी और मेंस के बीच में, आपने पीटी दिया और मेंस मान लीजिए आप लिखने वाले हैं, इसके बीच में आप किसी पूरे के पूरे सब्जेक्ट को प्रिपेयर कर लोगे और रैंक लगा दोगे, तो ये थोड़ा कठिन काम है। तो इसलिए आपको अपने पीटी देने से पहले आपका पूरा मेंस कम से कम एक बार कवर होना चाहिए। बात समझ में आई? यानी ये जो पीटी आप दे रहे हो इससे पहले ही आपका कंप्लीट जीएस, जीएस के वन टू थ्री फोर चारों पेपर, आपका एसे ऑप्शनल, ये आपका पहले कम से कम एक राउंड प्रिपेयर होना चाहिए। ये बहुत बड़ी बात है। आप लोग अक्सर यहाँ पे गलती कर देते हो और फिर पीटी के बाद आप सोचते हो कि मैं ये पेपर कवर कर लूंगा, ये कर लूंगा, तो वो पॉसिबल बहुत ही, मतलब बहुत ही चुनौतीपूर्ण हो जाता है वो किसी भी स्टूडेंट के लिए, जीवन मरण का प्रश्न बन जाता है। तो ऐसे में आपको ये प्रयास करना है कि पीटी से पहले आप जीएस के चारों पेपर कवर कर लें, आप अपना ऑप्शनल कवर कर लें, है ना। ऐसे वगैरह में बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगता है, दस पंद्रह दिन आप, क्योंकि वो तब दस पंद्रह दिन की बात कर रही हूँ जब आपने पूरा जीएस पढ़ लिया है, अपना पूरा ऑप्शनल पढ़ लिया है। फिर आप जब ऐसे पे आते हैं तो आपको बस उसको लिखना आना चाहिए। लिखना सीखने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, लेकिन फिर भी आपकी ये सारे के सारे जो मुद्दे हैं ये कवर होने चाहिए। तो इसके लिए आपको क्या करना है, पूरे अनुशासन के साथ पढ़ना है। आप में से कई स्टूडेंट होंगे, अरे अभी तो बहुत दूर है भाई, तो भाई केवल पीटी पास थोड़ी ना करना है, है ना। कई बच्चों का टारगेट होगा पहले पीटी देंगे फिर मेंस पढ़ेंगे। तो थोड़ा सा आपके सर्कल में यदि कोई सिलेक्टेड है या फिर जो टॉपर्स के इंटरव्यूज हैं आप वो देखिए, कम से कम किसी एडुकेटर की स्ट्रेटजी वीडियो देख लीजिए, तो आपको समझ में आ जाएगा कि केवल पीटी पास करने से IAS नहीं बन जाओगे आप, आपको मेंस भी पास करना है। तो इसलिए आपकी पहली प्राथमिकता क्या होनी चाहिए कि पीटी देने से पहले ही पूरा मेंस आपका कवर होना चाहिए अनुशासन के साथ। और ये मेंस कवर ही नहीं होना चाहिए बल्कि आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस भी आपकी होनी चाहिए, क्योंकि जब आप पीटी के बाद, जैसे पीटी तो आपका चलो ठीक है मान लिया ऑब्जेक्टिव होता है, पीटी पास करने के बाद जब आप मेंस दोगे तो ये सब्जेक्टिव होगा, यानी आपको लिखना पड़ेगा।
और अगर कोई स्टूडेंट ये सोचता है कि मैं सीधा एग्जाम में लिखूंगा और झंडे गाड़ दूंगा, तो ये बहुत बड़ा सपना है। आपको डेली कम से कम एक आंसर की आंसर राइटिंग प्रैक्टिस अभी से शुरू करनी पड़ेगी। और जब आप कंटिन्यू एक साल डेढ़ साल आंसर लिख लेंगे, तो मतलब डेली एक आंसर लिख लेंगे, तो फिर आपका काम बहुत आसान हो जाएगा। ये कुछ बुनियादी बातें हैं जो आपको करनी पड़ेंगी। और यदि आप जीएस की प्रिपरेशन करना चाहते हैं बेहतर तरीके से, एक समयबद्ध तरीके से, तो आज लास्ट डेट है 7 मई हमारे GS foundation P2I batch में एडमिशन लेने की। ये एक ऐसा बैच है दोस्तों जिसमें प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू तीनों स्तर की प्रिपरेशन कराई जा रही है एक सिंगल बैच में, और साथ ही 18 किताबें भी फ्री दी जा रही हैं। मात्र 27,999 में आपको ये बैच मिल रहा है यदि आप आज एडमिशन लेते हैं। आज से क्लासेस शुरू हो रही हैं 7 मई से। अगर एडमिशन लेना है तो StudyIQ की ऐप या वेबसाइट पे जाइए, या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया होगा, उस लिंक पे जाके एलडी लाइव कोड का प्रयोग करके एडमिशन ले सकते हैं। ठीक है, इसकी मैं खुद कुछ खास बातें जो 2025-26 से जुड़ी हुई हैं। डेली लाइव क्लास होगी 3 घंटे की, आप पढ़ के आओगे, क्लास में पढ़ोगे, रिवीजन करोगे, डेली आंसर राइटिंग एक क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराई जाएगी। 13 से 14 महीने में पूरा सिलेबस कंप्लीट करा दिया जाएगा आप लोगों का। फाउंडेशन बैच इंक्लूड है, पीटी से पहले पीटी स्पेशल क्लासेस इंक्लूड है, मेंस क्लासेस इंक्लूड है, इंटरव्यू सेशंस इंक्लूड है। तो ये सब कुछ इस, इसी 27,999 में इंक्लूड, ठीक है। तो यदि आप एडमिशन, और ये ये बिल्कुल लास्ट समय चल रहा है विशेष तौर पे 2025 के बच्चों को के लिए जो 2025 में अटेम्प्ट देना चाहते हैं, समय हाथ से निकल जाएगा। सेल्फ स्टडी यदि आप बहुत ही कंटिन्यू तरीके से कर रहे हैं तो बहुत बढ़िया बात है, आप सेल्फ स्टडी से भी कर सकते हैं, लेकिन यदि कहीं पे भी अनुशासन का अभाव है तो आप इस फाउंडेशन बैच से जुड़ जाइए एलडी लाइव कोड के साथ। आज से क्लासेस शुरू हो रही हैं। और इसी के साथ यदि आप अपना वैकल्पिक विषय तैयार करना चाहते हैं और राजनीतिक विज्ञान और अंतर्राष्ट्रीय संबंध या हिस्ट्री, इन दोनों में से कोई भी आपका वैकल्पिक विषय है तो इनकी क्लासेस भी शुरू हो चुकी हैं। एलडी लाइव ये मेरा कोड है, इस कोड के साथ आप एडमिशन, तो ये है एक महत्वपूर्ण बात, ठीक है। अगला मुद्दा आपको क्या करना है, मैंने बताया टॉपिक वाइज एमसीक्यू लगाने हैं, आंसर राइटिंग ये बहुत बड़ा रोल। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप किसी कोचिंग से नहीं जुड़ रहे, सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, तो जो आप पढ़े, आपने मान लीजिए आपने टॉपिक पढ़ा प्रस्तावना, ठीक है, तो प्रस्तावना का जब आपने टॉपिक पढ़ा तो उससे रिलेटेड पिछले सालों में मेंस में 2-3 क्वेश्चन, 4-5 तरीके के क्वेश्चंस बने हैं, वो क्या क्या क्वेश्चन है उसकी आंसर राइटिंग खुद से करिए। लेकिन फिर वही अभाव हो जाता है कि हम चेक किससे करवाएं, है ना। अगर आप इस बैच में आते हो तो आपको चेक करने के लिए प्रॉपर एक टीम है, आप मेल पे आंसर लिख के भेजोगे, आपका आंसर चेक होके आएगा, मॉडल आंसर आपको मिलेगा, डिस्कशन होगा, बहुत सारे लाभ हैं। लेकिन आप खुद से भी डेली एक आंसर लिखिए, आंसर लिखना बहुत जरूरी है।
अगर आपने आंसर राइटिंग में महारत हासिल कर दी, आपका डर खत्म हो गया, तो आपको मेंस पास करने से कोई नहीं रोक सकता। और मेंस पास करने के लिए सबसे बड़ी कड़ी यही आंसर राइटिंग है। उत्तर लेखन के बिना IAS बनना संभव नहीं है, क्योंकि पीटी के मार्क्स फाइनल रिजल्ट के मार्क्स में काउंट नहीं होते। यानी पीटी पास करने से थोड़ी ना IAS बन जाओगे, मेंस में आपका स्कोर बहुत शानदार होना चाहिए। ठीक है, तो ये काम आप लोगों को करना है। साथ ही आप लोग कुछ बेसिक बातों का ध्यान रखना है। निरंतर ध्यान रखिएगा, निरंतर अध्ययन करने की जो प्रैक्टिस है, जो अभ्यास है, वो आपको बड़े स्तर पे करना पड़ेगा। कई सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिगजैग पोजीशन में होते हैं, उनको ये लगता है कि ठीक है आज मैंने पढ़ाई कर ली, चार दिन मैंने पढ़ा, फिर दो दिन छुट्टी है ना, दो दिन मैं घूमने चला गया, रिश्तेदारी में चला गया, कॉफ़ी पीने चला गया, फिर पाँच दिन पढ़ा, फिर एक दिन छुट्टी, फिर दो दिन पढ़ा, फिर चार दिन छुट्टी। तो इस तरीके की पोजीशन में अगर आप ये सोचते हो ऐसे पढ़ के कि मैं IAS बन जाऊंगा, आईपीएस बन जाऊंगा, तो भाई बहुत बड़ा सपना देख रहे हो। इतना बड़ा एग्जाम है, इतने बड़े दायित्व होंगे आपके कंधों पे, है ना, नाजुक से कंधों पे पूरे जिले का भार होगा। तो ऐसे में आपको बहुत ही सशक्त तरीके से पढ़ने की जरूरत है, निरंतर पढ़ने की जरूरत है, बड़े अनुशासन से पढ़ने की जरूरत है। और आपको केवल लगातार नहीं पढ़ना है, बल्कि स्ट्रेटेजिक तरीके से बिल्कुल सही दिशा के साथ मेहनत करनी पड़ेगी, तब जाके आप अपना रैंक को सिक्योर करने की कंडीशन में होंगे। बहुत ज्यादा कंपटीशन है, हर साल आठ से दस आठ से दस लाख बच्चे फॉर्म भरते हैं, पाँच से छह लाख बच्चे एग्जाम देते हैं। पीटी कितने का पास होता है? पंद्रह हजार का। तो आपको उस पंद्रह हजार में आना है। फाइनल रिजल्ट कितने बच्चों का आता है तो वो डिपेंड करता है सीट्स पे, जो कि एक हजार से ज्यादा नहीं होती, आठ सौ नौ सौ। तो आपको दस लाख में से आठ लाख में से आठ सौ नौ सौ में आना है। तो आप ये सोचो कि आपकी मेहनत में कितनी शिद्दत होनी चाहिए, ये बात आपको समझनी पड़ेगी। और विशेष तौर पे जो हिंदी माध्यम के स्टूडेंट हैं उनका कंपटीशन किन किन लोगों से है? जो आईआईटीएंस हैं, जो एमबीबीएस कर चुके हैं, जो ब्यूरोक्रेट्स के बच्चे हैं, जो शुरू से इंग्लिश मीडियम में पढ़े हैं और उनके पास किसी भी सुख सुविधा, कोचिंग, गाइडेंस का अभाव नहीं है। ऐसे बच्चों से आप हिंदी माध्यम वालों का कंपटीशन है। आपके अंदर जिजीविषा है, जुनून है, सब कुछ है, लेकिन आप इस बात को समझिए कि आपको ऐसे बच्चों के साथ कंपटीशन करने के लिए कितनी मेहनत करने की जरूरत है। वो बच्चे आठ घंटे पढ़ रहे हैं तो आपको कम से कम दस बारह घंटे बहुत ही डेडिकेशन के साथ, बहुत क्वालिटेटिव तरीके से पढ़ना पड़ेगा।
क्वांटिटी नहीं देखनी कि हमने तो बारह घंटे पढ़ दिए, क्या पढ़ा बारह घंटे में, क्या अचीव किया, क्या समझ में आया, जो पढ़ा उसको समझे, उसको लिख सकते हो, क्वेश्चन बना तो कर सकते हो। इस तरीके से आपको अपनी स्ट्रेटेजी डिजाइन करनी पड़ेगी 2025 में यदि पास होना है। यानी मूल रूप से मैं आपको बता दूं, आपको सिलेबस समझ में होना चाहिए, बेसिक आपका कवर होना चाहिए, एडवांस लेवल तो फिर करना ही है, कोई संशय ही नहीं है। एमसीक्यू या पीवाईक्यू की प्रैक्टिस, आंसर राइटिंग, साथ ही निरंतर आपको पढ़ाई करनी है, क्वालिटेटिव पढ़ाई करनी है और न्यूज़पेपर पढ़ने की हैबिट डालनी है, है ना। ये बिना किसी डिस्ट्रैक्शन के सही दिशा में मेहनत करनी है, तभी आप IAS बन पाओगे। और IAS बनना इम्पॉसिबल नहीं है भाई, जो जो IAS बनते हैं वो आप लोगों के बीच में से ही बनते हैं, बस उनकी दिशा सही होती है, है ना, उनका पढ़ने का तरीका सही होता है, वो निरंतर कंटिन्यूटी के साथ पढ़ते हैं। तो ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी। मैं फिर से आपको बता दूं, यदि आप 2025, 26 या 27 में अटेम्प्ट देना चाहते हैं IAS का, बेहतर तरीके से अपने जीएस को फुल फ्लैश तरीके से कवर करना चाहते हैं, तो आप GS foundation P2I batch में जुड़ सकते हैं। आज 7 मई से शाम 6 बजे से क्लासेस शुरू हो रही हैं। अब भी एडमिशन लेते हो तो 18 किताबें भी आपको फ्री मिल रही हैं। मात्र सत्ताईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे में आपको पीटी मेंस इंटरव्यू तीनों स्तर की प्रिपरेशन इंक्लूड है। इसमें essay, C SET, current affairs, answer writing सब कुछ इंक्लूड है। यदि आप पीटी पास करते हो तो दो महीने दिल्ली में रहना, हमारी गाइडेंस में पढ़ाना हमारी जिम्मेदारी, ये सब इसमें इंक्लूड है। तो देर किस बात की, फटाफट जाओ StudyIQ की ऐप या वेबसाइट पे, या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया होगा, उस लिंक पे जाइए, एलडी लाइव कोड का प्रयोग कीजिए। एलडी लाइव कोड के प्रयोग से आपको ये बैच मात्र सत्ताईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे में मिल जाएगा। और क्लासेस शुरू कीजिए, सही दिशा में मेहनत कीजिए। मंडे टू सैटरडे क्लास होती है, संडे टेस्ट होता है, तो छः दिन हफ्ते में क्लास होएगी तीन घंटे की। आपको आंसर भी दिया जाएगा, क्लास के बाद टॉपिक से रिलेटेड पीवाईक्यू भी पूछे जाएंगे आपकी ऐप पे। बहुत ही शानदार तरीके से ये क्लासेस हो रही हैं, तो फटाफट जाइए, अपना संपूर्ण जीएस कंप्लीट कर लीजिए। यदि आप कोई हिस्ट्री या PSIR में से कोई वैकल्पिक विषय लेना है तो ये भी हिंदी माध्यम में अवेलेबल है। एलडी लाइव कोड का प्रयोग करके आप मात्र चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे में कोई भी वैकल्पिक विषय चूज कर सकते हैं। साथ ही मुझसे जुड़ने के लिए आप मेरे Telegram channel LalitaDahiya academy पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम, फेसबुक पेज सेम नाम से है, यहाँ पे भी मुझसे जुड़ सकते हैं। तो आशा करती हूँ ये क्लास थोड़ी सी आप लोगों की जो प्रिपरेशन है उसमें हेल्प करेगी आपकी। ध्यान रखिएगा, ये मेन मुद्दे हैं जिनसे आप थोड़े से अगर भटक गए तो फिर मुश्किल हो जाएगा 2025 को टारगेट कर पाना। तो यदि 2025 में प्रिपरेशन कर रहे हो तो अभी से लग जाइए, वक्त बहुत कम है।
अगर आपको ये गलत फहमी है कि हम पहले पीटी पास करेंगे फिर मेंस पास करेंगे तो वो पॉसिबल नहीं होता। एक समग्र प्रिपरेशन करनी पड़ती है। इनफैक्ट पीटी देने से पहले यदि आपका मेंस बहुत अच्छे से कवर है, ध्यान से सुनना इस बात को, यदि आपके मेंस के चारों पेपर बहुत अच्छे से कवर है, सारा ऑप्शनल आपने अच्छे से कवर कर लिया है, तो आपकी पीटी पास करने की संभावना भी बढ़ जाती है, क्योंकि लॉजिकल रीजनिंग बढ़ जाती है, अंतर्विषयक दृष्टिकोण आपका उत्पन्न हो जाता है, ध्यान रखिएगा, वो वो बढ़ जाता है, तो आप एलिमिनेट बेहतर तरीके से कर पाओगे, तो पीटी पास करने की संभावना बढ़ जाएगी। और यदि आपका पीटी पास होता है और आपकी पहले से प्रिपरेशन है, तो दो ढाई महीने में यदि आप आंसर राइटिंग करके टेस्ट सीरीज लगा के बेहतर रिवीजन करते हो तो आपकी मेंस की संभावनाएं भी बढ़ जाएंगी और इंटरव्यू की संभावनाएं भी बढ़ जाएंगी। तो इसलिए सही स्ट्रेटेजी ये होती है कि पीटी में बैठने से पहले हमारा पूरा मेंस कवर हो चुका हो। ध्यान रखिएगा, ये मूल मंत्र है UPSC पास करने। तो ये एक छोटी सी परिचर्चा थी, आशा करती हूँ रहेगी, आप सोचेंगे इस विषय पे। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। मिलेंगे इसी तरीके की अगली परिचर्चा में, तब तक के लिए thank you so much.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.